तो गाइज Income Tax और जीएसटी में जो चेंज बोला गया था वो अब जाकर इम्प्लीमेंट किया गया और ये काफ़ी इम्पैक्ट करेगा आपकी सभी रिकन्सिलेशंस में, because काफ़ी लोग अपनी जीएसटी में टर्नओवर कुछ और दिखा देते हैं और Income Tax में कोई और टर्नओवर होती है, कम टर्नओवर पर टैक्स पे कर देते हैं। बट गाइज अभी ये सारी डिटेल आपके Income Tax में 26 AS के फॉर्म में आपको मिल जाएगी और कब से स्टार्ट हो रहा है वो अब अभी हम पढ़ लेते हैं। GST turnover now appearing in form 26 AS आपको दिखाऊंगा अभी from financial year 1920। GSTR 3B return month wise detail, किसकी बात हो रही है? 3B में जो डिटेल जाती है ना सेल्स की, वो आपको आपके 26 AS में दिखेगी। तो कौन-कौन सी डिटेल दिखने वाली है 26 AS में? GST number, ARN number, date of filing, GST return मतलब 3B की, return period, taxable turnover and total turnover. अब आपको मैं दिखाता हूं कि 26 AS के कौन से क्लोज में आपको Income Tax पोर्टल पर लॉगिन कर लिया।
तो गाइस मैंने दिखेगा।
आपको व्यू फॉर्म 26 AS में चले जाना है। तो आप यहाँ पे पार्ट एच देख सकते हो, details of turnover as per GSTR 3B, सारी डिटेल यहाँ पर आ रही है। नीचे एक नोट दिया हुआ है, GSTN data displayed above includes internal stock transfers as well, because अगर एक पैन पर चार रजिस्ट्रेशन है चार स्टेट में, तो वो आपस में सेल्स भी कर सकती है, ट्रांसफर कर सकती है और उसके ऊपर जीएसटी भी पे करना पड़ता है। अगर हम कंपनी वाइज टर्नओवर देखें, वो जो इंटर स्टॉक ट्रांसफर होती है वो कंपनी की टर्नओवर नहीं होती है, बट जीएसटीएन की टर्नओवर होती है। तो वो टर्नओवर आपकी ये बता रहे हैं कि ये इंक्लूड करेगा, include internal stock transfer as well, जो यहाँ पे टर्नओवर आ रही है वो भी इसमें होगी। तो उसके अकॉर्डिंग आपको डिसीजन लेना है, क्योंकि वो नेट क्या होगा, एक स्टेट से अगर जा रहा है दूसरी स्टेट रिसीव करिए, नेट तो जीरो हो जाएगा, बट वो मंथ वाइज होगा ना, तो मंथ वाइज होगा तो वहां पे आपकी डिटेल दिखेगी। तो ये अब आपको ध्यान रखना है कि जो भी आप टर्नओवर डाल रहे हो जीएसटी में वही आपकी Income Tax में जाए, because वो अब आपकी 26 AS में शो कर रही है। तो कुछ भी इसमें मिसमैच होगा तो आपको उसका नोटिस डेफिनेटली आ जाएगा। तो वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक करना और भी लोगों के साथ शेयर करना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।